सरकार इस्ताल शुगर एक्सपोर्ट के कोटे में कर सकती है 20% की कटोती करने जा रही है सुत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक सरकार इस साल सितंबर 2023 तक घरेलू सप्लाई को बनाई रखने और बायो फ्यूल की बटती धिमांड को देखते हुए शुगर के एक्सपोर्ट कोटे में 20 फीसद तक की कटोती कर सकती है आपको बता दें कि दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा चीनी उत्पादन भारत इस साल शुगर मिलो को 90 लाग टन शुगर एक्सपोर्ट की मंजूरी दे सकता है चोकि 2021 के 1 करोड 12 लाग टन से कम है इस मामले पर खाद्यमंत्राले से की गई पूश्टाश का अभी तक फिलाल कोई जवाब नहीं मिला है पिछले साल से भारत से होने वाले चीनी के निर्यात में कटोती से चीनी की ग्लोबल सप्लाई पर काफी असर पड़ सकता है गोर तलब है कि दुनिया के चीनी के सबसे बड़े एक्सपोर्टर ब्राजील के कुछ इलाकों में बारिश होने के कारण गन्य की पिराई में कमी आई है ऐसे में खबरे निकल कर आ रही है कि सरकार जल्द ही शुगर एक्सपोर्ट के कोटे में कमी कर सकती है और 20 फिसद की कटोती की संभावना है